मैं सिल्पी स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल किचन सिल्पी एन क्रियेशन में आशा करती हूँ कि आज जो रेसिपी मैं सेयर करने जा रही हूँ आप सभी को बहुत ही पसंद आएगी अगर अच्छी लगे रेसिपी तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब क कीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा तो यहां मैं आज शेयर कर रही हूं आपके साथ मुंफली से बने मोदक की रेसिपी और यह भगवान गड़ेश भगवान का मनपसंद भोग है तो और भगवान स्री गड़ेश जी का दिन भी चल रहा है तो उन्हीं क के उपलक्ष में आज मैं यह थाली यानि की मोदक की रेसिपी बनाई हूं आशा करती हूं कि यह रेसिपी आप सभी को बहुत ही अच्छी लगेगी तो यहां यह रेसिपी से एर करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा मूफली को धीमी आज पर इस तरीके से बराबर चलाते हुए ड्राइ रोष्ट करना है अच्छे से भून लेना है और इस तरीके से जब छिलका इसका उतरने लगे तो समझ लीजिए मूफली हमारी बढ़िया क्रिस्पी क्वरकरी हो गई है तो इस तरीके से हम हाथों से अच्छी ले लेंगे और एक कटोरी काजू ले लेंगे काजू अप्सनल है अगर आप एट करना चाहते हैं तो एट कीजिए नहीं तो इसकिप कर दीजिए अब ये सब सामगरी हम एक साथ मिला के इसे बारीक पेश्ट यानि कि इसका पाउडर बना लेंगे तो मिक्सी को ध पान लेंगे कि जो बड़ा इसका है वो निकल जाए तो यहां जो बड़ा निकला था उसको फिर से मैंने एक बार ग्राइंड कर लिया है और सब उसी में मिक्स कर दिये हैं तो यहां एक कटोरी चीनी हम ले लेंगे लगभग और इसी में डाल देंगे आधी कटोरी पानी इ इसे अच्छे से mix कर लेंगे तो यह देखिए हलकी सी चिपचिपाहट वाली बनी है बिल्कुल एक तार भी नहीं बन रहा है ठीक से तो इसी तरीके का बस हमें चाहिए क्योंकि इसके लिए तार नहीं बनाना है और यहां हम इसे धोड़ा धोड़ा करके अच्छे से इसमें mix क कर देंगे जो हमारा यह पाउडर बना हुआ है तो अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे बराबर चलाते रहेंगे नहीं तो यह लग जाएगा इसका कलर नहीं चेंज करना है गैस फ्लेम को हम बिल्कुल लो पे ही रखेंगे अब इसमें डाल देंगे हम वन टेबल इस्पून घी और घी को भी अच्छे से इसमें mix कर लेंगे अब इसे हम बराबर चलाते रहेंगे इस तरीके से और जब यह अच्छे से कडाही छोड़ने लगेगा बैंड हो जाएगा आपस में या फिर इसे चेक करने का एक प्रोसेस यह भी है कि हाथ में थोड़ा सा इसे ले लीजिए और हलका सा जब इसमें बॉल बनने लगे तो स इस फ्लेम को हम इस स्टेज पे बंद कर देंगे क्योंकि कडाही तो पहले से ही गरम है तो उसमें थोड़ी देर इस तरीके से होने देंगे और उसको होने के बाद इसे किसी बरतन में निकाल लेंगे इस तरीके से फैलाके से थोड़ा सा ठंधा कर लेंगे तो इसी में हम डाल देंगे ये ड्राइ रोष्ट किया हुआ थोड़ा सा गुलाब है तो इसमें गुलाब की पंखुडियां इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पिस्ता डाल देंगे आप कोई भी ड्राइ फ्रूट्स डाल सकते हैं जो भी डालना चाहें या फिर उसे इसके भी कर सकते हैं इस तरीके से आप इस ट्फिंग करके भी बना सकते हैं अब इसे अच्छे से हम इस तरीके से हातों से मिक्स कर लेंगे अगर यह हातों में चिपके तो ठोड़ा सा घी लगा लीजिए हाथ में तो अब यह ले ले लेंगे हम मोदक का मोल्ड और मोल्ड को अच्छे से ग्रीस कर लेंगे घी की सायता से अब हम इस तरीके से थोड़ा सा पिस्ता गानिसिंग के लिए लगा देंगे आप चाहें तो उपर से भी लगा सकते हैं तो यहां मैंने इसी तरीके से लगा दिया था तो एक बार ये पीनट के मोदक बना के जरूर खाईएगा बहुत ही टेश्टी बन के रेडी होते हैं काजु कतली जिन लोगो पसंद है उन लोगो बहुत ही अच्छा लगेगा ये मोदक तो इसी तरीके से हम सारे मोदक को रेडी कर लेंगे बना लेंगे तो यहां मैं एक और फिल करके इस तरीके से दिखा रही हूँ इसी तरीके से आप बिना मोल्ड के भी बना सकते हैं अगर आपके पास मोल्ड नहीं है तो उसे भी हाथों में लेकर और किसी चाकू या चम्मच की पीछे के साइट के साइट से डिजाईन बना दीजिए कट करके वो मैंने हातों से बना के नहीं दिखाया आपको उसके लिए माफ कीजिएगा तो यहां इस तरीके से अच्छे से इसे हम फिल कर लेंगे और फिल करने के लिए तो इस तरीके से इस गड़ेश उत्सों में आप ये पीनट के मोदक बना के रेडी कीजिए आशा करती हूं कि ये रेसिपी आप सभी को बहुत ही पसंद आएगी बबाय टेक केर